तो गाइस इस वीडियो में हम लोग करने बाले हैं बायलोजी के टॉप 200 कोस्टेन जो एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है ओके तो दोस्तों बने रहे हैं हमारे साथ तक आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में जो बैल इकन होता है उसको भी दबा लिजिएगा ताकि आपको टाइम टूटाइम नोटिफिकेसन मिलता रहे चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए दोसें आज के सेशन में अमरा पहला कोस्टेन है जो की इंपोर्टेंट है कि जी बिग्यान एवं जनतु बिग जो पिता है वो कहा जाता है हिपोक्रेट्स को यह जो मैं आपको कोस्टेन करा रहा हूं यह सभी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है इसके मैं आगे के और पार्ट बनाऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छा लागे तो कमेंट करके जरू बता है अगला देखिए कोसिक कोसिका जो होती है बो माईको फ्लाजम गैली सेप्टी कमाग की होती हो के अर सबसे बड़ी कोसिका क्हे होती है ठीब 시 अीच्छा म्रू का रंग प्री है क्यों पढ़ जाता है इगे पतीओ कर रंग जो पीला होता है उसमें के रोटीन का निर्माण होता is दिलापड जाता है इससी切ी पतीयों का रंग पिलाब जाता है अगला फ्रास्द के छिलके भूलों में पूल पाया जाता है तो आतमहत्या की थहलिग हम लोग कहते है लाइसोसम को यह 5 फिर नेसर मनता कि राईव्सव्म को क्या और जाता है तो देखिए राईव्सव्म को कहते हैं प्रोटीन इने कसा आपको Yadin ॥ पता है । डी एनीयं पंतो कि तो एक कोशन बनता कि केट्रत में जो गुणुट्र जो होते हैं गुणसूत्र DNA एबं RNA रहता है ओके किंद्रग में DNA एबं RNA रहता है और RNA का फिलफाम क्यों होता है तो देखिए RNA का फिलफाम होता है ribonucleic acid next question बनता है कि मनुस में 23 जोड़े या कह सकते हैं 46 chromosome पाए जाते हैं अगला है DNA जो है डियोक्सी ribonucleic acid एक प्रिकार का nucleic acid है nucleic हमले नेक्स्ट बनता है कि कोश्का विवाजन से जीव में प्रजनान एबं ब्रद्धी होती है कोश्का का जब विवाजन होता तो जीव में प्रजनान एबं ब्रद्धी होती है नेश्ट है सम सूत्री विवाजन के कारण जीवों में ब्रद्धी एवं विकास होता है तो कोसिका जीवों में ब्रद्धी एवं विकास कैसे होता है तो देखे सम सूत्री विवाजन होता है उसी कारण जीवों में ब्रद्धी विकास होता है अगला कोशिका जीवन की सबसे चोटी राचना अता हुआ एबं कारियात्मा की एकाई है तो जीवन की सबसे चोटी एकाई क्या होती है तो बहुत ही कोशिका जिसको कहते हैं सेल्फ नेक्स्ट वंता है कि मानभ शरीर में करीब 5000 अरप को सीकाए होती है 5000 अरप sales होती है नेक्स्ट गुन्सूत की कुछ किस ने किती तो देखे गुन्सूत की को किती वो किती Baldrで रने नेक्स्ट ए Johanson ने जीन सब्का प्रतिबातन किया था तो जीन सब्त का प्रतिवादन किस ने किया था तो यह किया था जोहांसन ने नेक्स्ट बनता है सबसे छोटी कोशिकांग कौन सी होती है तो देखिए सबसे छोटी कोशिकांग जो होती है वह होती है राइबोसोम नेक्स्ट आर lugने जो प्रंवु प्रमुक घर होता है में बसका है दो फेस्नेस तो इसां है में साइता प्रतान करना कें अग्सख्राविशًा में अगले से ढहरेने बनने कि उलिकों क्या गटें तो ड्धीनेसे ड्हें एक और ड्धी अरेने बन रहा सहबालो की एशबालो का दिन क्या खेलाता तो देखें है आवरत वीजी पवदा पाय आखेंड बिना, क्यों होटा जिसके बीज मी आवरा पाया प्रकॉष मतर दक्ति चीक्षिय महेंिग्रोगन आबळने इसको फाया जाता है तो देखिए सबसे छोटा आपरद बेची पादप जो यह है लेमना है और सबसे बड़ा अपरद बीजी पादप कौन साई है Eucalyptus Um도 कि महじゃ कर इसे ज्रीपोशन मनता कि सबसे छोटा पुस्प कौन साई यह कोशटन बहुत यार्चạiड होता है सबसे छोटा ही य यह भी रोले ग्रूप D में कई वर कई से बड़ा बीज का उसा होता है तो देखेंगो सब सबसे बड़ी ग्रंती काउंसी होती है तो gland जो होती सबसे बड़ी मनुस के सब में पाए जाती यक्रत जिसको कहते हैं liver और मनुस में ब्रक फेपरों की संख्या कितनी होती है तो वो होती है 2 कुछ और question है जिनको हम लोग देख लेते हैं देखिए अगला question बनता है कि 24 घंटे में मनुस लगवक कितने लीटर मूत्र कत्याग करता है तो यह कह सकते हैं एक दिन में मनुस जो होता है कितने लीटर मूत्र कत्याग करता है तो डेड़ लीटर मूत्र कत्याग करता है मानफशरी में कितनी ऐसति होती है yeah? मानफशरी में तोटल 206 यहां होती है और खुपड़ी में हड्यों की संखिया इतaltetल 8 होती है बढ़िंग नेक्श्ट बनता है कि सरीर की सबसे चोटी हड् सी है तो देखें, शरीर के सबसे चोटी हड़ी है, step piece, जो कि उपाई जथी कान में नएसे हर्मॉन का कार क्या होता है, तो देखिए हर्मॉन का जो कार होता है, सबी प्रकार के रासानिक करियां को नयांतरित करना, जो जितनी भी सरीर में chemical reaction होते हैं, उनको नयांतरित करता न呀ंतरित कारता है, अगला सब्सक्राइब आपकी कोई जगर कर जाता है लो नेशनलेयर के मेड्रूल का तोप्रेंगra है gefूंत नहीम था नाङ। तो शरीर की ब्रद्धी एबम उपापचे की गर्दी को नियंतित करने वाला हर्मोन जो होता है वो थारक्सीन होता है नेफ्स्ट है ऐसा पुस्पी पौदा जिसका बीज फल में नहीं धका रहता है तो वो क्या कहलाता है अनावरत बीजी नेफ्स बनता है कि साख सब्जी का अध्धन क्या कहलाता है तो देखिए साख सब्जी का अध्धन कहलाता है वो कहलाता है ओले रिन कल्चर और टमाटर का रंग पकने पर जो लाल हो जाता है, तो वो क्यूं होता है लाल रंग, टमाटर का लाल रंग क्यूं होता है, तो वो देखी लाइकोपीन के कारण होता है, टमाटर का लाल लाल रंग, और संसार का सबसे बड़ा पच्छी कौन सा है, तो देखी संसार का सबसे ब तो देखिए सकेंदरक की जो खोज किती वो किती Robert Brown ने अगला mitochondria को क्या कहते है तो देखिए mitochondria को कहते है उठ जाग रही या कह सकते है Powerhouse अगला DNA का double hellix model किसे ने दिया था तो DNA का double hellix model दिया था Watson,abum, Creek ने इस पर मैंने एक dedicated वीडियो बनाया है उसको अगर नहीं देखा तो playlist में जाके आप check करके देख सकते हैं DNA का बाटसर नेमम क्रिक मॉडल अगला संपूर्ण सरीर में रक्त का परिसंचरान काउन करता है तो संपूर्ण सरीर में रक्त का जो परिसंचरान करता है वो हर्ट करता है जिसे कहते हैं हरता है अगला एक मनुस के सरीर में लगबग कितने लीटर रक्त होता है या कह सकते हैं खून होता है बलड होता है तो पांस से छे लीटर खून होता है मनुस के सरीर में चाहिनण्य है लाल रक्तिकान जो गोलाकार होते हैं केंद्रराइट तथा हीमोगलोवीन युकतिर रक्तिकार होते हैं L no जीवन काल कितना होता है तो इनका जीवन काल होता है 120 दिन 120 डेस अगला लाल रख्त कण का मुख्यकार क्या होता है तो लाल रख्त कण का जो मुख्यकार होता है वह oxygen और CO2 का संभ़हन नेक्स्ट कोशन मनता है कि RBC जिसको बैते हैं और WBC का निरुमाण कहा होता है तो देखिए लाल रक्त कडिकाया और स्वेत रक्त कडिकायों का निरुमाण होता है अस्ती मज्जा में अगला है पलीहा या को सरीर का रख्ट बैंक का आ जाता है तो सरीर का रख्ट बैंक किसे कहते हैं तो कहते हैं पलीहा को next है स्वेट रख्ट करन WBC का मुखकार क्या होता है तो बाहर से आए हुए रोगाणूं का हनन करना जो रोगानों होते हैं बाहर से उनका हनान करता है डबलो बीसी और डबलो बीसी का जीवन काल करते होता है तो डबलो बीसी का जीवन काल जो होता है बहुत से दो से चार देन होता है और मनुस के सरी की रक्त समूं की खोच किस ने केती थि तेखिए, रक्त समूं की खोच की थी, 1901 में Land Steiner ने की थी अगला मनुस में कितने रक्त समू होते हैं मनुस में 4 Blood Group होते हैं जिसको रक्त समू कहते हैं बो होते हैं A, B, A, B और O इस पर मैंने अभी एक वीडियो अप्लोड किया है रक्त समू पर Blood Group पर अगर नही देखा तो उसको आप देख सकते हैं OK तो देखे रक्त का PH मान जो होता है 7.4 होता है अगर आपका PH मान सास से कम है तो अभी हो जाएगा अगर बीच में है तो 20 हो जाएगा और सास से ज़ाद है तो वो छारी हो जाएगा अगला question मनता है कि एक सोस मनुस का रखतदा पारे पर कितना होता है तो दीकि पारे पर 120 वटे 80 mm होता है और सोसन में सरकरा जो होते हैं सोसा का सोसन जब लेते हैं ऐसे कि सोसन मन करते हैं कि इसको का है अकसी कराण हो जाता है अगला है माना अप सरीर में होने वाली क्रियाओं का नीयमन इभन नीयंतरम करता है तो तंद feature का संत्धर करता है जिसको क्येदते नर्व सिस्टर्म अग्यार प्रोट प्रोटाइन के प्रोटाइन के रैट आपने के घोके Minister teンネル प्रोटाइन का होता प्रोटाइन कहां प्रोटाइन होता है और इपकुट हो चाहते होता तो ₩ च्छोटी आँच में होता है बहस्ट होता है मनुसर का मनूसर क में लगबक कितने जल होता है 85-80% next question मनता है कि मनुद्ध के लिंग निर्धारा पुर्सों xy के क्रोमोसों पर निर्वर होता है ना कि इस्तिरियों के xx के क्रोमोसों पर next है थारक्सिन जो हर्मोन होता है वो आयोडेन होती है अगला केल्विन में मानफ सरीर का सामान तापान कितना होता है तो देखे 310 केल्विन होता है अगला है अल्प एबम असंतुलिस भोजन में असंतुलिस भोजन से अगर अल्प थोड़ा भोजन करते हैं असंतुलिस भोजन करते हैं तो क्या होता है पोस्टन का सिकार हो जाता है बैघ्सथ बनता है कि मानवसरीर में 22 प्रकार के कि अमी अमल पाई जाता है देखे दूजमें क्या क्या पाई जाता तो क्या हुप जाता प्रोटीन इtic और ही करोई ड्रशीयम जिसको कहते हैं Sea blatism government has अगला मनुस के रक्त में हीमोगलोबिन होता है तो हीमोगलोबिन मनुस के सरी में कहा होता है रक्त में अगला अर्थ सूस्त्री विवाजन में गुण सूस्त्रों की संक्या जो होती है आधी हो जाती है और आक्सीजन की कमी से कौन सा रोग होता है तो देखिए आक्सीजन की कमी से रोग जो होता है हाइपो एक्जीमा नामक रोग हो जाता है और तंत्रिका तंत्र की इकाई को क्या कहते हैं देखिए नर्वा सिस्टम की इकाई को कहते हैं निूराउन और सबसे बड़ी कोशिका काउंसी मानफ सरी की तो नियूरान हो जाएगी और मानफ सरी की सबसे छोटी कोशिका सियाटिक अगला इस्ट का प्रियोग डवल लोटी बनाने में किया जाता है तो डवल लोटी को बनाने में इस्ट का प्रियोग करिया जाता है भारत में एट सुरोक का प्र śफर्ण रिपर्ट कब मिली थी तो भारत में एट सुरोक का पृऍट ही 1986 में मांफ सोरह के cancer प्रभावथ रिव्लिय को क्या कहते हैं नियूपलाजम या ट्यूमर घ१ ए है अगला करीब कितने बाल होते हैं तो लगबग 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 एप्रॉक्सिमेट पचास लगबाल होते हैं अगला सबसे बड़ा पत्ति वाला पौधा काउंस है तो देखे विक्टोरिया रिजिया अगला भारत में पर्थम परक्नाली सिसु का जन कब हुआ था तो देखे 6 अप परफेंचर नेश्ट है मलेरिया रोग जो होता है प्लाजमोडियम नामक पढ़जीबी के कारण होता है अगला राइजोबियम जिवानों कहां पाए जाते हैं तो देखे ये जलहन के जड़ पर पाए जाते हैं लीची का कौन सा भाग खाया जाता है तो लीची का जो देख बीची Less吉 ने किये थी. tillों साल किया थी। अठरा सावजे में 120 उभाभास की ने किya नेस्ट बंगता कि पोल्योग ठीका कि किस ने किये थी. एगला, पैसे पहले धी जोन सांग ने तियार थी. था, पोल्योग किया मन उस में मेरुधण्ड से 31 जोड़ी तंद्र का निकलती है, अगला सोगत रक्त करण को क्या कहते हैं, सोगत रक्त को लिउकोसाइड भी का जाता है, अगला होमियोपेथी दिवस कब माना जाता है, तो होमियोपेथी दिवस माना जाता है, बीस अपरायल को माना जाता है, अगला होमियोपेथी के जनक क ही हैंनी मेन हैं है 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 अगला है कि मेता बता है फिर बता पिशान थो फॉकिफ बता हुか है और फॉकर है कि स्थेशते हम और बहुतार मोश्टी होता है वीज्विक next ना काट गन्ना के प्रवरदन के लिए था Даже क्या जाता है टना काट गन्ना के प्रवरधन के लिए की अग्रों के यूठी लोगे किया जाता है next, परिभरतन को Type-ra . यह दिखेए हों कि बेर्व्रटन को स्क्राइअट को यूगो दिम्रीक यूद्वरे स्विद pessimist नेए था तो डूक्त दिया था जाल्ज डर्विन दौर्व पृइग थो ब्राइमर्क 9 पर मार्स का प्रणो रटा क्या होता है तो आप इसको त्ः हर कर लेजिए हैं कि अगला है तो दो सनुंन। रोग होता है अगला आंसू लेक्री मल गरंती से स्रावित होता है तो आंसू कहां से स्रावित होता है लेक्री मल गरंती से अगला मानब सरीर के तोचा पर कितने प्रकार के इस्ट पाए जाते हैं तीन किस्म के इस्ट पाए जाते हैं तीन किस्म के ओके अगला मानब में अगला है रख्त में घ्ल्ष में निन्द्र केंद को नियंतरत करता है है कि छो रक्त में कैल्सियम जो होता है फूला होता है कैल्सिय वो मस्तेस्ट में इससे निन्दरा के उन को नियंदृ करता है एकला गूर्दों का मुक्य application होता है तो जो मुक्य क्या होता है उसे अब सिस्थ पधार्थों को हटाना अगला मानभ सर की सबसे चोटे ग्रंती क्या होता, कौन सी है, तो देखें, मानब सरी की सबसे चोटे ग्रंती होती है, पिट्यूटरी ग्लांड, अगला है last question, vitamin D को क्या कहा जाता है, तो vitamin D को hormone भी कहा जाता है, ओके, तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है, तो वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe करें, जो लोग नए हैं तो comment करके जरूर बताएं अगर आपको वीडियो चाहिए, अगर इसका अगला part चाहिए, तो comment करके बताएं तो अगला part में और question एट करूँगा, biology के, जो exam में पूछे जाते हैं, अगर आप इन question को ही पढ़ ल तो thank you धन्मात, आपका दिन सुपर है